नमस्कार मैं हूँ सरीता आप देख रहे हैं डेली शो आपकी सितारी जिसमें आज हम रोज की तरह आपके राशी फल के बारे में बताएंगे साथ ही आज आपका दिन आपकी राशी के अनुसार कैसा रहने वाला है नौकरी, वैपार, लेन दिन, परिवार और मित्रों के साथ संबन, सेहत और दिन भर में होने वाली शुब और अशिब घटनाओं के बारे में भी आपको आगे वीडियो में बताएंगे आपको बता दे कि दैनिक राशीफल ग्रह नक्षत्र की चाल के अधार पर आपको ये बताता है कि आज के दिन आपके सितारे आपके अनुकूल है या नहीं, आज आपको किन चुनोतियों का सामना करना पड़ सकता है या फिर किस तरह के अफसर आपको प्राप्थ हो सकते है दैनिक राशीफल को जान कर आप दोनों ही परिस्थितियों, अफसर और चुनोतियों के लिए तयार हो सकते हैं इसलिए रोजाना ही अपने राशीफल को जानने के लिए The News 15 चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे ताकि आप रोजाना ही अपनी राशीफल के बारे में जान सके और अगर कोई समस्या हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताए आगे हम आपकी समस्याओ को लेकर भी वीडियो जरूर लाएंगे तो चलिए अब शुरू करते हैं आज का राशीफल मेश राशी में व्रिदी होगी कारोबार अच्छा चलेगा आज आप अपने आप में व्यस्त रहेंगे प्रपोस कर सकते हैं ऑफिस में कोई जरूरी बैठक हो सकती है खुश खबरी जानने के लिए काफी उत्सुक रहेंगे वैपार में जबर्दस उन्निती होगी मिथुन राशी अब ब सेहत के मामले में लापरवाही ना करें सेहत बिगड सकती है कुवारों की शादी तै होगी करक राशी अब बात करते हैं करक राशी की, करक राशी वालों के लिए आज का राशी फल बताता है कि आज इस राशी के लोगों का परिवार के लोगों से स्थामन जिस्से रहेगा, संतान की करियर को लेकर समस्या दूर होगी, पुराने मित्रों से मुलाकात का लाब मिलेगा सिंग राशी अब बारी आती है सिंग राशी वालों के लिए आज का राशी फल बताता है कि आज इस राशी के लोग अधिक समय से थकान महसूस करेंगे सकरात्मक रहेंगे कारो बारी लोगों के लिए दिन बहतरीन रहने वाला है मानसिक रूप से प्रसंद रहेंगे दफ्तर के उलजे मामलों को समहाल लेंगे मार्केटिंग पर आपको काफी ध्यान देनी की अवशकता है तरक्की हो सकती है कन्या राशी अब बात करते हैं कन्या राशी की कन्या राशी वालों के लिए आज का राशी फल बताता है कि आज इस राशी के लोग किसी मानसी कुल जन में रहेंगे धन जादा खर्चोगा संतान की दिक्कतों को दूर करेंगे दूसरों की जिम्मेदारियां भी आपको उठानी पड़ सकती है आपकी अपेक्षा के अनुसार आज सभी काम हो जाएंगे विदेश यात्रा को लेकर बाधा दूर होगी निजी कंपनी में नौकरी करने वालों की सैलरी बढ़ सकती है तुला राशी करने राशी के बाद अब बात करते हैं तुला राशी की तुला राशी वालों के लिए आज का राशी फल बताता है कि आज इस राशी के लोग विरोधियों से सतर्क रहे आपका कोई फायदा उठा सकता है सरल सुभाव के चलते आप लोग प्रिये रहेंगे महिलाओ को अपनी सेहत को लेकर जागुरुक रहना चाहिए शाररी कमजोरी हो सकती है कारे शेत्र में अचानक बदलाव करना पड़ सकता है अपने कारे से संतुष्च रहेंगे विष्चक राशी अब बारी आती है विष्चक राशी वालों की विष्चक राशी वालों के लिए आज का राशी फल बताता है कि आज इस राशी के लोगों को पहले की गई महनत का सुखत परिणाम प्राप्त होगा विवाहितों को घूमने जाने का मौका मिलेगा वैपार में नए सहयोगी जुड़ सकते हैं मांगलिक आयोजनों में भाग लेने से लाब होगा वाद विवाद और चर्चाओं में आप दूसरों के उपर भारी पड़ेंगे किसी मित्र से बहस हो सकती है अब बात करते हैं धनूराशी की धनूराशी वालों के लिए आज का राशी फल बताता है कि आज इस राशी के लोग जादा खर्च करने से बचे आपका मासिक बजट प्रभावित हो सकता है धार्मिक चर्चाओं से आपका दृष्टी कोन बदल सकता है उच्छ रख्तचाप के रोगियों को गुस्ता करने से बचना चाहिए आज अपने काम से काम रखे दूसरे लोगों के मामलों को लेकर जाधा सोच विजान ना करे फिल्ड में काम करने वालों को फायदा मिलेगा मकर राशी अब बात करते हैं मकर राशी की मकर राशी वालों के लिए आज का राशी फल बताता है कि आज इस राशी के शिक्षा के शेत्र से जुड़े लोगों के लिए दिन बहुत अच्छा रहने वाला है मेहनत का फल मिलेगा सरकारी काम में आ रही दिक्कतों को दूर कर लेंगे लोग आपकी कलावा योगता को समान देंगे नए समाचारों को लेकर काफी उत्सुक रहेंगे प्रेम विवा कर सकते हैं कुमराशी मकर राशी के बाद अब बात करते हैं कुमराशी की कुमराशी वालों के लिए आज का राशी फल बताता है कि आज इस राशी के लोग अधिकारियों के वैभार से खफा रहेंगे समपत्ती में व्रिदी होगी सोशल मीडिया में सक्रिये रहेंगे अपने काम वा जिम्मेदारियों से पीछे ना हटे शारिरिक और मानसिक उज़ा में थोड़ी कमी रहेगी व्यर्थ की बातों का तनाव ना ले बुजुगों के अनुभवों का लाब मिलेगा मीन राशी अब बारी आती है मीन राशी की मीन राशी वालों के लिए आज का राशी फल बताता है कि आज इस राशी के लोगों का दिन बच्चों के साथ बीतेगा आप खुश रहेंगे, किसी को सलहा ना दे, किसी प्रभावशाली वेक्ती से प्रोथ साहन मिलेगा, अपने प्रयासों को कमजोर ना पढ़ने दे, आपकी सलहाओं से लोगों को लाब होगा, अपने स्वभाओं में सकरात्मक्ता बनाए रखे, कुवारों को विभा की चिंता रहेगी, देश दुनिया की तमाम खुबरों से रूबरू रहने के लिए आप देखते रिए दन न्यूस 15